चुनाव कांग्रेस पार्टी और बीजेपी के बीच में होगा। आम आदमी पार्टी की प्रेजेंस ही नहीं है। ये मार्केटिंग करना अलग चीज होती है और धरातल की राजनीति अलग है।
गुजरात विधानसभा चुनाव को लेकर अब कांग्रेस ने भी कमर कसनी शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि प्रियंका गांधी और राहुल गांधी जो इस वक्त भारत जोड़ो यात्रा में है, वो भी जैसे ही उनको ब्रेक मिलेगा वो गुजरात आ सकते हैं। इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद है Raghu Sharma जी। सर, ये बताइए, गुजरात चुनाव को लेकर कांग्रेस क्या अपनी रणनीति बना रहा है, क्योंकि इस बार बीजेपी कांग्रेस वर्सेस कांग्रेस नहीं है, आम आदमी पार्टी भी है।
नहीं, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। चुनाव कांग्रेस पार्टी और बीजेपी के बीच में होगा। आम आदमी पार्टी की प्रेजेंस ही नहीं है। ये मार्केटिंग करना अलग चीज होती है और धरातल की राजनीति अलग है। सच्चाई ये है कि यहाँ पे बीजेपी और कांग्रेस का मुकाबला हो रहा और इतनी इस कदर एंटी इनकम्बेंसी है, महंगाई को लेके, बेरोजगारी को लेके, आए दिन ड्रग्स की खेप पकड़ी जाना आम पेरेंट्स के लिए चिंता का बात है। बार बार पेपर लीक होना, कोई नई भर्ती होना नहीं, बेरोजगारों में एक निराशा का भाव है। और शिक्षण की व्यवस्था जो प्रो पुअर या मिडिल क्लास लोगों के लिए, या हमारी आरोग्य की सुविधाएं, चिकित्सा सुविधा, वो नदारद है एक तरह से। ग्रामीण क्षेत्रों का हाल खराब है, पीने के पानी की दिक्कत है, जरा सी बारिश आई सारी सड़कें जिस ढंग से डैमेज हुई है गुजरात के अंदर। और सबसे बड़ी बात है कि रिमोट कंट्रोल गवर्नमेंट दी है। एक सरकार को आपने चार साल बाद इसलिए बदला कि वो सरकार बदनाम हो गई थी कोविड के मिसमैनेजमेंट में, उस पर करप्शन के आरोप थे, उस पर नॉन गवर्नेंस के चार्ज थे। ये तभी बदला जाता है जब मुख्यमंत्री भी बदलें, सारे मंत्रिमंडल को बदलें। वो एक्सपेरिमेंट यहाँ किया गया गुजरात में, लेकिन उसके बाद आपने व्यवस्था क्या दी है? एक केयर टेकर गवर्नमेंट दी गुजरात को आपने। तो जो बेसिक इश्यूज है, ये डबल इंजन की सरकार गुजरात के लोगों के लिए भारी पड़ रही है, ये आम आदमी समझ चुका है। और ये अंडर करंट हमने देखा है पूरे गुजरात में, एक, एक साल हो गया मुझे घूमते हुए। आज कोई चीज गिनाने को बीजेपी के पास है नहीं। डेवलपमेंट के नाम पे इन्होंने पूरे मॉडल को बेचने की कोशिश की देश भर में, लेकिन यहाँ देखो तो हकीकत एकदम उल्टी है। तो ऐसी परिस्थिति में कांग्रेस पूरी तैयार है चुनाव लड़ने के लिए। हमने अभी राहुल गांधी जी का प्रोग्राम किया रिवर फ्रंट पे, आपने देखा होगा कि बूथ स्तरीय कार्यकर्ताओं को हमने बुलाया था, उसमें लाखों की संख्या में कार्यकर्ता आए, ओवर क्राउडेड, और जिस उत्साह के साथ आए वो देखने लायक था। उसके बाद बत्तीस साल में पहली बार महंगाई और बेरोजगारी को लेकर हमने गुजरात बंद का आह्वान किया चार घंटे के लिए। उसका जो रिस्पांस मिला है वो अपने आप में रिफ्लेक्शन है कि गुजरात में परिवर्तन होने जा रहा है। अब पूरे 24, 25 और 26 तारीख को गुजरात के सीनियर लीडर से लेके और जो भी हमारे कैडर है वो गुजरात के एक सौ छप्पन, एक करोड़ छप्पन लाख परिवारों को डोर टू डोर जाके महँगाई का जो हाल है वो प्रिंटेड परफॉर्म में जाके बताएगा। एजुकेशन पे, हेल्थ पे, बाकी चीज़ों पे भी किसानों की क्या स्थिति है, बेरोजगारी की क्या स्थिति है, ये तमाम चीज़ें रिटर्न फॉर्मेट में जाके देंगे। जो आठ वायदे राहुल गांधी जी ने किए हैं वो वायदों को लेके जाएँगे कि हम ये परिवर्तन आपके जीवन में लेके आएँगे। और उसके बाद आज ओल्ड पेंशन स्कीम की घोषणा हमने की है और कि कर्मचारियों का एक हज़ार दो हज़ार चार के बाद में जो पेंशन स्कीम बीजेपी की सरकार ने बंद कर दी थी, हमारी दो राज्यों ने जहां कांग्रेस की सरकार है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, ऑलरेडी वहां इस ओल्ड पेंशन स्कीम को हमने वापस शुरू कर दिया है। हम गुजरात में भी करेंगे। इसके अलावा आठ रुपए में भोजन दोनों टाइम इंदिरा रसोई योजना के माध्यम से जितने भी स्थानीय निकाय हैं या शहरी क्षेत्र उनमें देंगे। हम रूरल एम्प्लॉयमेंट जो गारंटी योजना कांग्रेस लाई थी, जिसमें सौ दिन की रोजगार की गारंटी योजना थी, वो योजना सफलतापूर्वक राजस्थान में शहरी क्षेत्रों में लागू कर चुके हैं। हम उस योजना को भी यहाँ के शहरी क्षेत्र के गरीब मध्यम वर्गीय परिवार, जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, थड़ी वाले, मार्केट वाले लोग हैं, उनके लिए यहाँ लागू करेंगे। वहाँ भी हमने बजटरी प्रोविजन करके किया है, यहाँ भी बजटरी प्रोविजन करेंगे।
सर, लेकिन एंटी इनकम्बेंसी है, 27 साल की एंटी इनकम्बेंसी है आप कहते हैं, और ग्राउंड पे भी कई बार दिखता है, लेकिन सवाल यहाँ पे ये खड़ा होता है कि उस एंटी इनकम्बेंसी को कांग्रेस वोट बैंक में कैसे तब्दील करेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं वोट बैंक में तब्दील करना ये एक अलग ही बहुत बड़ी बात होती है।
देखिए, पिछले साल भर से हमारी तैयारी चल रही है। एक दिन में कभी चुनाव नहीं लड़ा जाता है, चाहे बूथ मैनेजमेंट की बात हो, चाहे हमारे लोगों को, सीनियर लोगों को जिलों की जिम्मेदारी देने की बात हो, चाहे लोकसभा पे हमारे सीनियर लोगों को पर्यवेक्षक लगाने की बात हो, असेंबली वाइज हमारे एक एक आदमी को कोऑर्डिनेटर लगाने की बात हो, टोटल फीडबैक हमारी पहली बार हम मैनिफेस्टो ला रहे हैं, पंद्रह सौ मीटिंग हम पूरा टारगेटेड रूप में कर रहे हैं, अलग अलग सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से इंटरेक्ट कर रहे हैं। वो क्या उम्मीद करते हैं कि अगर परिवर्तन गुजरात में लाना है तो कांग्रेस पार्टी से वो क्या उम्मीद करते हैं, ये उनकी भावनाओं को हमारे मैनिफेस्टो में जगह दे के रिफ्लेक्ट करेंगे। ये पीपल्स मैनिफेस्टो बनेगा लोगों की भावना के अनुसार। ऐसी एक्सरसाइज पहले कभी नहीं हुई और ये बार हम अक्टूबर के फर्स्ट वीक में बहुत जल्दी, आमतौर पर चुनाव से ठीक पहले, कोड ऑफ कंडक्ट लागू होने के बाद हम मैनिफेस्टो लेके आते। इस बार राहुल गांधी जी ने हमारी पूरी टीम स्टडी करने गई है छत्तीसगढ़ में। ये तीन महीने से एक्सरसाइज चल रही है पूरे गुजरात में, छोटी बड़ी मीटिंगें हो रही है, लोगों से पूछ रहे हैं, और एक चार सीट पूरे एक सौ बयासी विधानसभा क्षेत्र में बीजेपी के खिलाफ विधानसभा वार हम जारी करने वाले हैं कि ये आपसे अपेक्षा थी, ये आपने 2017 में वायदे किए थे और ये आपने आपके फेलियर्स रहे हैं। हम सरकार में आते हैं तो इन कामों को हम करेंगे, ये हम प्रॉमिस भी कर रहे हैं असेंबली वाइज। जनरल मैनिफेस्टो तो होगा ही जो स्टेट लेवल पे जारी होगा, लेकिन असेंबली सेंट्रिक चार्जशीट प्लस हमारे क्या वायदे हैं उनसे, वो भी हम करेंगे। तो आज टच किया है कि आज 10 लाख तक का इलाज निःशुल्क है राजस्थान में, जहां कांग्रेस की सरकार है, गुजरात में नहीं है। पाँच साल पाँच लाख का दुर्घटना बीमा है, यहाँ नहीं है। 33 में से 30 जिलों में सरकारी मेडिकल कॉलेज है, यहाँ नहीं है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में आप सब सेंटर ले लो, प्राथमिक चिकित्सा केंद्र ले लो, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर ले लो, जिला अस्पताल ले लो, उप जिला अस्पताल ले लो, राजस्थान में सब जगह आपको मिल जाएगा, चैन है पूरी। गरीब आदमी कोविड में हम बचा पाए, सबसे बढ़िया मैनेजमेंट हमारा रहा। भीलवाड़ा मॉडल जो हुआ उसका रीजन ये है कि हमारे पास गवर्नमेंट की तरफ से हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत था, यहाँ नहीं है। एजुकेशन सिस्टम अपने आदिवासी अंचल तक गांव-गांव में।
सर, लेकिन आप ये सारी चीजें कह रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि 2014 में यही विकास मॉडल गुजरात को दिखाकर प्रधानमंत्री ने देश की कमान संभाली थी और देश में गुजरात को एक विकास मॉडल के तौर पर बताया था। अब 22 है, 22 के चुनाव में आप राजस्थान को एक गुजरात मॉडल के तौर पर गुजरात के अंदर बताने जा रहे हैं।
देखिए, 14 के चुनाव को आप छोड़ दीजिए, 14 में गुजरात का व्यक्ति प्रधानमंत्री का चुनाव लड़ रहा था और जो भी उन्होंने कहा उसको माना लोगों ने। आज गुजरात की जनता मान रही कि 8 साल डबल इंजन की सरकार भी है यहाँ, 27 साल बीजेपी की सरकार है, लेकिन उसमें 8 साल डबल इंजन की सरकार है। अब किससे फरियाद करें? अगर आज फेलियरनेस है, अगर कोविड में लोग 3 लाख मारे गए, कंपनसेशन नहीं मिला, कौन जिम्मेदार है? डबल इंजन। आज यहाँ 10 लाख का बीमा नहीं है, या निःशुल्क दवा योजना नहीं है, निःशुल्क जांच योजना नहीं है, तो डबल इंजन की सरकार जिम्मेदार है। आज यहाँ 5 लाख आदमी जो स्वीकृत पद है उनकी भर्ती नहीं हो पाई, 14 पेपर लीक हो गए, कौन जिम्मेदार है? डबल इंजन सरकार। ड्रग्स का गेटवे बन गया है गुजरात, हर महीने हर वीक बड़ी बड़ी खेप पकड़ी जा रही है। तो ये गुजरात में ही क्यों हो रहा है? आज शराब माफिया है पनप रहा, इलिसिट जहरीली शराब से कितनी मौतें हुई गुजरात के अंदर। आज डोर स्टेप पे आप शराब की डिलीवरी यहाँ ले सकते हो, तो कौन सा मॉडल है भाई?